अलो चिल्डान वेकम बेक यॉल आज हम जानेंगे कि प्रेश्ण निर्मान कैसे करते हैं बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनको प्रेश्ण बनाने नहीं आते जबकि ये कोशन बनाना बहुत इजी है आप इंग्लिश में भी बनाते हैं ग्रैमर में हिंदी में भी शायद आप बनाते ही होंगे और संस्क्रिट में भी कैसे बनाते हैं आज मैं सिखाऊंगी कि प्रेश्ण निर्मान कैसे करते हैं जैसे बेटा आपके इंग्लिश में होते हैं वेन हूँ वाट हूज हूँ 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 तो उसी तरह से संस्क्रिट में भी होते हैं तो आई हम इसका किम का इस्ट्रेलिंग और किम का नपुसकलिंग ठीक है अब इन तीनों के मीनिंग क्या होते हैं सेम होते हैं कौन और क्या कभी ये कौन में यूज़ हो जाता है और कभी ये क्या में क्योंकि ये डिपेंड करता है हमारे सेंटेंस पर नेक्स तमारा आ गया कुत्त है कहां से ये अपादान के उसमें आ गया अलग होने में अपादान की तरह अलग होने में अभी मैं आपको इसके एक्जामपल के साथ समझाऊंगी नेक्स हमारा आया कुत्र कुत्र होता है कहां यानि कि ये आ गया हमारा कहां पर ये आ गया हमारा स्थानवाच के लिए नेक्स हमारा आएगा कठम कैसे ये ये मारा आजाएगा क्रिया विशेशन के लिए गोड़ा तेज़ दोड़ता है गोड़ा कैसे दोड़ता है अश्वय कथम धावती तो अश्वय तीवरम धावती तो कैसे दोड़ते ठीक है नेक्स्त आया हमारा कती कितने यह हमारा आगया संख्या वाचक के लिए ओके एक मारा आजेगा कदा कब यह हो गया समय के लिए जैसे समय के लिए एक्जाम्पल ले लो बाल कहां साय काले क्रिडंती या पटंती ठीक है कोई भी आप ले सकते हो उसके बाद आया हमारा की द्रिश है यह हमारा की द्रिश है जो है इसका शब्द रूप चलता है फुलिंग इस्त्रेलिंग और नपुसकलिंग की द्रिश है की द्रिशी और की द्रिशम तो यह हो जगा कैसा तो यह किसके अली आ गया बिशेशन के लिए adjective अब हम सभी इसके साथ साथ example देखेंगे ताकि हमको clear हो जाए कि यह कैसे बना सबसे पहले हमने क्या लिया केम का pulling group देखेंगे meaning मैंने आपको बताया ही था कौन या क्या अब सबसे पहले हम इसका एक वचन देखेंगे ठीक है जैसे यह आ गया सब यहाँ पर आ गया एशर और यहाँ पर कोई भी रामय है या बाल कहे कुछ भी ठीक है यह तीनो आ गये और यहाँ पर इसमें साथ में आ गया जैसे की पर्टी से पर्टी एशर पर्टी रामय है पर्टी कोई भी संटेंस आ गया और हमें कोश्चन बनाना है से पर्टी वह पर्टा है तो हमें कोश्चन बनाना है तो हम से को चुपाएंगे तो हम क्या लिखेंगे कौन पढता है तो हम लिखेंगे क्ये पढती अब हम इसकी जगे पर एशय पढती आएगा तो Cake 3 नहीं कि हमारा य Marriage यह दिती 상around कर रूप चल राया है तो हम पुलिंग का जो है इक बचन का रूप चलाएंगे हमारा एक वचन का रूप कैसे चलता है कै कव के और इस तरह लिंग में कैसे चलता है का के काहा और नपू सक लिंग में किम के कानी इसी तरीके से हमने एक वचन लिया नेक्स हम लेते हैं दूई वचन में अब दूई वचन में देखेंगे क्या आजएगा से का क्या हो जएगा तव एशे का एतव और रामय का रामवब्त और यहां पर क्या पठते है कोई भी क्रिया आ सकती है लेकिन वो अगी D बचम में तव पटते आ गया ए तव पटते आ गया या रामँ पटते आ गया में इसका mare बनाना क्रिया हम सेम और भी दाएंगे यह वह क्रिया धो ठीक है यहाँ पर हम चेंज करदें गहर्लोप आ गया तो यहाँ पर भी केम बहुवचन में हो गया के, एते और रामहा, राइट, बाल कहा भी हो सकता है, ठीक है न, यह डिपेंड करेगा अपने संटेंस पे, तो यानि कि यहाँ पर अब यह बहुवचन आ गया, तो बहुवचन की ही क्रिया लेंगे, पठंती, अब यह आगया, स्वरी, यहाँ पर हमने क्या ले था के, यहाँ पर हमने लेने टे, सै तव ते, ठीक है, तो यह आगया थे एते रामहा, अब हमें ते पढ़नती या एते पढ़नती या रामाः पढ़नती के लिए में क्या कोश्चिन मनाना है के पढ़नती अगर आपको ये शब्द रूप याद होंगे केम का तीनों लिंगों में तो आपको कोई मुश्किल नहीं आगी अगर यहाँ पर कोई शष्टी विवक्ती से आ गया sentence जैसे यह चात्र की पुस्तक है यह राम की पुस्तक है तो यह आ गया कि एश है रामस्य पुस्तक मस्ती और हमने यहाँ पर दे दिया कि यह किस की पुस्तक है आपको मालूम ही है कौशन है ये विभी में किम इन रहते हैं क्यूंकि क्यूंकि का ये सोवक्ति प्सक्राइब कैसे और also किमें से इस सिह इस न की रखनAmांड में के बातों है दहाया, कशनीं को एक घाम हो गया मीनिंग आपको मालूम ही है कौन और क्या अब यहां पर आ गया सा एक उचन में देखेंगे सा या फिर एशा या फिर लता ठीक है कोई भी चीज आ गई और यहां पर क्रिया आ गई लिखती या भ्रमति आ गई पठति आ गई खेलती आ गई तो ते एते और लटे और यहाँ पे हमारा अग्या लिखता है क्लिधा लिखता और यहां पर आ गया लिखता है तो हमारा यहां पर क्या आजेगा का का जो शब्द रूप चलेगा अब यह दू बचन में अब हमें यही चीज़े पता होंगी तो हमारे को कोई मुश्किल नहीं आजेगे हम सीधा-सीधा लिखेंगे के लिखता है क्रिया जो है वह हमारी सेम रहेगी और यहां पर कोश्चन नेक्स्ट बहु चन्प का देख लेते उधारन एक एक उधारण में सभी का बताऊंगी ताहा एता और लताहा और यहां पर आ गया लिखन्ती है तो यहां पर किम का रूप शब्द रूप इस तरी कहा यानिक यहां पे ताहा दे रहता है कहा लिखनती कौन लिखती है कौन लिखता रइठerson और आपको इसी का अंसर लिखना है कहा लिकुंती तो आपको तरिए लिंग इना अगर कोई option गिवन तो आप अपनी मरजी से लिख सकते हैं ताह भी लिख सकते हैं, मालहा भी लिख सकते हैं As you wish अगर आपके पास option given नहीं है तो ऐसे ही किम का नपु सक्लिंग में आ गया किम नपु सक्लिंग में Meaning आपको मैंने बताया यह कौन या क्या के लिए यूज़ हो जाता है तो यहां पर आ गया एक वह गिर्टा है पत्रम पत्ता गिर्ता है तो आपको इसके लिए क्या question बनाने किम पत्ति कोई भी तीनों में से एक आ गया तो आपको बनाने किम पत्ति क्या गिरता है ऐसे दीवचन में देखेंगे यह बात में बार-बार कहरें इसके लिए आपको शब्दू पाना बहुत जरूरी है किम का लिए टे पत्रम का होजएगा पत्रे दीवचन में और ऐत्रका क्या होजएगा एत्ष हमारा इस्त्री में ठीक है बड़ डिपेंड करेगा कि हमारा सेंटेंस कैसा है ओके अब पत्र से पता चल रहा है कि पत्रे से पता चल रहा है कि यह हमारा नपू सक्लिंग का वर्ड है नेक्स हमारा आया बहुवचन में बहुवचन में क्या हो जाएगा तानी पत्राणी और एतानी तो यह हमारा क्या हो गया पत्राणी ठीक है तो यहां पर हमारा क्या आजएगा कानी क्यूंकि यहां पर बहुवचन यही से भी पता चल रहा हमें कि यहां पर कानी है कानी मतले ना क्यूंकि यह पत्राणी अडा क् है क्योंकि इसमें र्थी साउंड है कैडिन को यह थो हमारे सारे कि म के पूरी होगा कि नेक्स तेक्ट हम नेक्स-्चâu मारा सपोज आ कुत्र होता है कहां पर या कहां तो यह हमारा हो गया स्थान वाचत अब एक्जाम्पल लेते हैं कि बाल कहां उद्ध्याने क्रिडंटी अब इसको हाइलाइट कर दिया कि हमें क्वेश्चन बनाना है तो हम कैसे करेंगे बाल कहां उद्ध्याने क्रिडंटी तो हम लिखेंगे बाल कहा कुत्र क्रिडंटी अब हम यह आपे क्वेश्चन माट पूट कर देंगे तो उद्ध्याने की जगे मैंने क्या दे लिए कुत्र कर दो कि आपने इसका क्वेश्चन बना दिया बाल कहा कुत्र प्रिडंटी बाल कहां खेलते हैं अगर आपको इसका आंसर बनाना तो आपको पता होना चीए कि य सब्सक्राइब बगति में यूज ओगा ठीक है ऐसे एक और एक्जामपल देखते हैं नेक्स का एक्जामपल देखते हैं कुता है कुता होता है कहां से तो यह गया अलग होने के बाव में जैसे गंगा हिमाल्यात निसर्ति अब यहां पर आगया गंगा हिमाल्या से निकलती है तो गंगा हिमाल्या से निकलती है अब हमें बनाना है गंगा कहां से निकलती है तो हम क्या लिखेंगे गंगा हिमाल्यात की जगे कहां जगे कुता है क्यूंकि यह एक स्थानवा चक है तो कुता है निसर्ति और यहां पर हम क्या करेंगे question mark put करेंगे ठीक है ऐसे नेक्स चाहिए कथम कैसे यह किसके लिए यूज़ हुआ क्रिया विशिशन के लिए अब यह क्रिया विशिशन के लिए जैसे कच्छुआ दीरे दीरे चलता है तो यानि की कच्छुआ कैसे चलता है ठीक है तो हमने लिखा जैसे कच्छ पर शनए शनए चलते ओके यह जो शनए शनए यानि की यह क्रिया विशिशन हो गया तो यानि की कैसे चलता है तो हम इसके शनए शनए अगर आगया या highlighted हो के आ गया तो हम इसकी जगे क्या लिख देंगे कथम और बाकी sentence हम same लिखेंगे और यहाँ पर हम एक question mark put कर देंगे ठीक है एक और example देखते हैं कती कितने यानि कि यह हमारा संखे वाचक के लिए यूज हो गया ठीक है जैसे चार बालक चतवारे बालकाह पठंती या खेलंती या क्रीडंती खिक है या भ्रह्मंती जो भी आज़ा है भ्रह्मंती लिख देते हैं तो यहां पर आगे चत्वारे पर अंडरलाइन हो क्या आ गया तो आप क्या लिखेंगे इसकी चत्वारे की जग्ञाए कोश्टन बनाने में कती बालकाह ब्रह्मोंती और यहां पर कोश्टन मांद फूर्ट कर देंगे टिके एक-अर एक एक्जामपल देखते हैं कदा कब कदा कब सबका में एक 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 गजामपल बतारी हूं कि वीडियो फिर काफी बड़ी हो जाती है बाकि आप अपने प्रैक्टिस के लिए कर सकते हैं यह हो गया समय के लिए जैसे तो हम साइंकाले पट्सी अच्य यह भी आपके डिपेंड करेगा यह आपका कैसा सेंटेंस है तक अपने क्वेशन देखने कि क्या बनाना है बाकी अमारा सेंटेंस सेम रहेगा अब तो हम आया सेम ही रहेगा लेकिए यहां पर अमारा क्या देगा साएकाल ह면 कंखух कधासे सभाएं से महाने चाल कि इस लिए मैंने आपको बताया कि हुए बहुत सी कि रूपल मीर्ण मेल करहुती है है तक हो एक करें एक है तरके आपको क्वेशंक म्नाने में कोई प्रॉब्लम से परेंग खस्थ वीश अधन संवर्sen के लिए यह मैंने आपको डायग्राम में बताई दिया था अगर आपको डायग्राम आता है तो आप बहुत जल्दी कर लेंगे एक या दो बारी आपको प्रैक्टिस करने की जुरूत है उसके बाद आपका यह कुश्चन तो कभी भी गलत नहीं होगा जैसे यह करिए योग्य है बाल कहें अस्ती कि अ अब यहां पर आ गया योग्ये बाल कहें पर ठीक है तो आपने क्यों किया लिखने योग्या तो लिखेंगे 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 लिगैं legally पर underline अस्ति यह आप इस्त्री लिंग के लिए हो गया क्योंकि इस्त्री लिंग सेंटेंस बन गया तो आप क्या करेंगे कीद्रिशी क्योंकि इस्त्री लिंग के लिए कीद्रिशी छात्रा अस्ति यहाँ पर कोश्चन ना ऐसे ही अगर नपुशक लिंग में आ गया तो क्या लिखे हैं कैसी पुस्तक लें सुन्दरम पुस्तक नहीं लेते सुन्दरम या शोबनम कोई भी ले सकते हैं पुषपम सुन्दरम अगर या पर हम नपुसक ले रहे हैं सुन्दरम पुषपम भी आप त्राइ कर सकते को आप comment box में लिख सकते हैं और पूछ सकते हैं और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप प्लीज अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए ताकि उनको भी इस चीज का पता चल जाए कि question कैसे बनाते हैं क्योंकि हमारा एक ही motive है कि सबी बच्चे अच्छे से संस्कित जान सके हलंकि यह language इतनी कठिन नहीं है बट बच्चों को हुआ सी लगते कि जैसे पता नहीं क्या हो गया ठीक है लेकिन अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो ऐसा कुछ ना देंगे ओके चिजन टेक टेल बाई बाई